आप देख रहे हैं वीपी लाइव और मैं हूँ आपके साथ सचन वैद आज एक खास देन है प्रो टेनिस लीग का चौथा सीजन चल रहा है और आरके पूरो में इसमें मौझूद हो और हमारे साथ को फांटर मौझूद है अधित्य जी बहुत स्वागत है आपका वीपी ला अधर कैसा इस बार का सीजन आप देख रहे हैं बहुत बड़िया चल रहा है इस बार का सीजन अपने चौटे सीजन हैं इस पर प्लेयर भी 64 प्लेयर आप और वी प्लेयर के लिए करई कर जाइगी और कर समीफाइनल और फाइन बशीन बोनों एक ही दिन पर है यह सारे मैं कप्रीट हो जाते हैं सारे मैं सेंटर कोट पर हैं तो मैं दर्शकों को बोलूगा कि आप संख्या में आए टैनिस को सपोर्ट करें और टैनिस लीग को आके देखें हमारे इंडिया के सारे टॉप खेल रहे हैं मेंस विमिन्स जूनियर सारे और एक्स्डोस भी तो सारे लोग टैनिस एक इसले जैसे क्रिक्ट का टीटवच्वणटी फॉर्मेट होता है तो इस बार जो प्लेयर आ रहे हैं खास्वर यंग्सक्र्स के लिए आपको क्या लगता कि इतना को सीखने को मिलेगा क्योंकि बहुत सारे सीनियर जैसे नियर हैं यहां पर कैसे देखते हैं उसे तो सारे डेविस कपर, uważ लिए रामकुमार शार एपर इंडिया कोचर्थ रामकुमार आमनाथन तो थे डीविस कप खुश हैं तो भातीय को जिन के प्लेयर से घराम कुछ लिए र के शेक्ट norm Dieses को और उनके साथ एक टीम में बैठ सके और उनके साथ उनकी जो experience को आगे जाके ले सके और इनकी फिर relationship बन जाती है तो यह साल भर टच में रहते हैं क्योंकि tennis otherwise एक individual sport है तो सारे player अलग-अलग देशों में खेल रहे हैं तो जूनियर इतना मिल नहीं पाते प्रोस से और प्रोस भी आपस में नहीं मिल पाते तो एक तरीके से यह tennis का festival हो जाते हैं जा सारे player कठे हो जाते हैं हमारे और धूम-धाम से हम tennis की celebration करते हैं और जूनियस के लिए बहुत ही अच्छी experience है होंगी उनको stadium court पे सारे chair करने डेविस कपर player चेर कर रहे हैं और audience देख रही है point system है तो pressure भी handle करना से तो बहुत ही जूनियस के लिए best league है यह मैं कहता हूंग क्योंकि यहां पर प्रोज भी player हैं जो की international level पर बड़े level पर खेल कर आएं बहुत अनुबव हैं उनको और junior players भी यहां पर खेल रहे हैं और अगर हम इस format की बात करें जैसे कि हमने देखा कि बहुत शौटेस format है इसके अंदर जल्दी से कि तारीक में हमें इतने सारे बच्चों को मेसेज आए फोन आए टेनिस प्लेयर्स की कि हमें पीटेल कैसे के सकते हैं कैसे पार्ट बन सकते हैं तो एक यह चौथा सीजन है तो लोगों में काफी अब उत्सा जाग चुका है इस league को लेकर और मेरे ख्याल से यह league ग्रो ही करत बिल्कुल बड़ा होगा क्योंकि जैसे हम देख रहे हैं काफी growth देखने को बले लेकिन youngsters से जुड़ा हुआ सवाल में आपसे करना चाहूंगा कि डेली में भी lovers हैं tennis के खेलना पसंद करते हैं boys and girls जो हैं और उनके लिए क्या मतलब आगे वो अगर participate करना चाहते हैं PTL के अं होते हैं तो उसमें हम ranking के साब से बच्चे लेते हैं पर हम 3-4 event करते है road to PTL जिससे जो अब बच्चा जीजा है वो select हो जाता है PTL की टीम में एक तो हमने इस साल भी रखा था दिली में बैंगलॉर में और अलग शहरों में तो उससे एक एक बच्चा जीता है वो टीम में आ छिलने का क्योंकि pro-player्स भी यहां पर खेल रहे हैं और बैंकलूडु टीम के लिए भी खेले रहें कही सारे प्लेयर तो कौन से फेवरेट प्लेयर इस बहुत बहुत बङतेर करंगे और जीते प्लेयर जीता भी है तो यह पॉइंट सिस्टम में तो इतना मार्जन नहीं मिलता तो मेरे ख्याल से प्लेयर हमारे राम कुमार बहुत अच्छा कर रहे हैं अरजुन खड़े बहुत अच्छा कर रहे हैं विजे सुंदर प्रशान जीवन ने भी तो बड़ा अच्छा किया है जैनिफर सहाजा और सारी टीम अभी बैंस्ट अभी बता नहीं सकते हूं कि फॉर्माट ऐसा है जब तक हमें भी पता नहीं चलेगा जब तक कौन सी टीम समी फाइनल पहुंच दे कि कौन आगे जाने वाले हैं जब तक सामें सारे पॉइंट का रिजल्ट में आज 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 इस लीग को भी वैल्य और खेल भी था इस पार वीच साल के बाद आज अपने बच्छों के साथ टेटीनिंग करें अपनी और वो इतने फिटटा आभी 52 ए और आभ उनका मैंस देखो तो कितना अमेजिक खेल रहे हैं वार भीए तो उनके जुनने से बहुत बच्चों कोब वही सारे बढल भी लेएं का जी किस ही मिनिश कyah लेंगे उनको मुटेय कर चाहिए यहिसे सरों में वेलें कि बने पेसा कैसा कई सारे टाइस में इसलिए कंपल से Direct और मह éta unless कुछ नाम वहther रहा? में अच्छे प्लेयर खेंटर मार पास नौ प्लेयर हैं अभी टॉप 150 में डबल्स में युकी भामरी साकेद मैनेनी गोहन बपना भी विल्ड नंबर 19 यह 25 में पर 25 में जीवन अनिरो चंद्र शेकर अभी टॉप 200 में मैंस डबल्स में सिंगल्स में रामकुमार सुमित नागल फिर से आगए तो यह सारे हैं विमिन्स में अंकिता राइना कर्मन कौर बन गी है वर्लम इंडिया नंबर वान रिया भातिया सहाजा इस गुड टैलेंट तो प्लेयर्स बहुत सारे हैं पाइपलाइन में और सब अभर रहे हैं अब ड क्योंकि भी जो अलग से खेल रहे हैं तो यह बहुत ही अलग में लग ब्लेट प्लेटेकर के साथ विल लाग क्या अंग्ला सीजन यह सीजन दो बहुत उच्छा गुजरर हैं और और प्लेयर खेलेंकम बढ़ाई और दस टीमों का हमारा है और शायद हम 8 प्लेर से 10 प्लेर भी करते हैं और जूनियर को भी चांस करने हैं कॉमेंट में थोड़ा ट्वीक कर सकते हैं तो उससे आप से प्रोग्रेस के बाद हम लोग आपने बच्चे को कैसे और और प्लेयर को भी कैसे अपर प्लेयर को भी किसे इन्वालब करें अपने साथ एक सबाल मैं यहां पर आपसे जानना चाहूंगा क्योंकि टैनिस जो है टै आगे आना चाहते हैं कुछ अगर हम उनको पर प्रवाइड कर सके तैसिलिटीज के तौर पर देखो हमारे पास चो फेडरेशन की तरफ नैशनल टैनिस संटर खोला हूँ है तो उसमें तॉप प्लियर्स खेलते हैं इंडिया के जुनियर्स तो उसमें आइधिंक हम बच्च पर बच्चों को उमीद करते हैं कि आने वाले सीजन में और बैटर और अभी बहुत ही शांदार यह जो है टौर्नमेंट इससा भी गुजर रहे हैं को यंग्स्टर्स को जो की आगे आना चाहते हैं टैनिस के अंदर बिल्कुल अब महनत करो यह स्पोर्ट एक पूरी ग्लो अब महनत करो महनत के सवाए कुछ नहीं होता अच्छी कोचिंग लो और अच्छे टॉर्नमेंट खेलो और पीटल के लिए देखने आओ स्पोर्ट को सपोर्ट करो अच्छे जितना देखेंगे उतना स्पोर्ट बढ़ेगा और जितनी स्मॉल टां में बच्चे खेलेंगे इस पोर्ट को पाप्लारिटी मिलेगे और लोग खेलेंगे और नहीं से चैंपिन निकलेगा तो इंकरेज करोंगा सब को खेलें और आके स्पोर्ट भी देखें भी और सपोर्ट करें बाबल शुक्रें भी लाइव से बात सीथ करेंगे